Hello and welcome to Apna College this is the web development course और आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं यार flexbox के बारे में, ठीक है? तो इस वीडियो में हम यार देखेंगे flexbox होता क्या है, कैसे flexbox काम करता है और कुछ टर्मिनोलॉजीज जो कि हम flexbox में यूज़ करते हैं और कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हम यूज़ करके देखेंगे इस वीडियो के अंदर, ठीक है? अब सबसे पहले यार flexbox होता क्या है? तो flexbox से हम बेसिकली एचटीएमएल के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको अलाइन कर सकते हैं वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली, मतलब हम उनको रोज़ और कॉलम्स में बहुत ही आसानी से डिवाइड कर सकते हैं। अब इससे क्या हेल्प होती है, तो अगर हम बिना flexbox से कभी भी कुछ लेआउट करना चाहें तो कॉलम्स और ग्रिड्स बनाना बहुत ही हार्ड होता है, है ना। तो उसके लिए हम flexbox का यूज़ करने वाले हैं और मैं आपको यार एक एक चीज़ सिखाने वाला हूँ। सारी प्रॉपर्टीज़ जो कि flexbox के अंदर हम यूज़ कर सकते हैं वो सारी प्रॉपर्टीज़ हम इस वीडियो के अंदर यूज़ करके देखेंगे। फिर हम कुछ डेमो वेबसाइट्स, कुछ टास्क जिससे हम समझ सके कि यार flexbox की क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। अब flexbox को हम क्यों यूज़ करते हैं पहले वो भी देख लेते हैं, ठीक है। तो flexbox से हम बेसिकली किसी भी एलिमेंट के चाइल्ड कंटेनर को वर्टिकली सेंटर में ला सकते हैं। अब ये क्या होता है चाइल्ड कंटेनर और कौन-कौन से एलिमेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ, तो वो हम आने वाले इस सेक्शन में देखेंगे, ठीक है। अब इससे बेसिकली यार हमको विड्थ और हाइट जो है डिसाइड नहीं करनी पड़ती है, वो ऑटोमेटिकली हाइट विड्थ ये सारी चीज़ें असाइन होती जाती है एलिमेंट्स के अंदर, ठीक है। और flexbox से हम बेसिकली यार कुछ मल्टीपल कॉलम के लेआउट्स भी बना सकते हैं जिसकी हाइट अलग-अलग प्रकार से अलग-अलग डिवाइसेस के अंदर दिखेगी, ठीक है। टर्मिनोलॉजीज़ जो कि हम यूज़ करते हैं flexbox के अंदर, तो कुछ टर्मिनोलॉजीज आपको दिख रही होगी, main axis, main start, main size, cross axis, cross start, cross size, ये सारी चीज़ें हम एक एक करके देखने वाले हैं। तो, तो बेसिकली यार flexbox के अंदर एक फ्लेक्स मॉडल होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यार फ्लेक्स मॉडल को समझ लेते हैं, फिर उसके अंदर ये जो टर्मिनोलॉजीज है वो मैं आपको एक एक करके समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं फ्लेक्स मॉडल। तो ये रहा हमारा फ्लेक्स मॉडल और सबसे पहले फ्लेक्स मॉडल के अंदर आता है फ्लेक्स कंटेनर। अब ये फ्लेक्स कंटेनर क्या है, तो बेसिकली यार अगर आपको flexbox को यूज़ करना है तो आप एक कंटेनर बनाओगे। कंटेनर यानी एक बड़ा सा डब्बा जिसके अंदर हमारे छोटे छोटे से डब्बे होंगे जिसको आप रोज़ या फिर कॉलम के अंदर लेआउट करोगे, ठीक है। तो एक बड़ा डब्बा है जिसे हम कहेंगे फ्लेक्स कंटेनर, ठीक है। अब इसके अंदर जो भी छोटे-छोटे डब्बे होंगे उसको हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे फ्लेक्स आइटम, ठीक है। तो ये सारे छोटे-छोटे डब्बे हैं जो कि इस कंटेनर के अंदर है। अब इस कंटेनर को आप पेरेंट भी कह सकते हो और ये जो अंदर फ्लेक्स आइटम्स है इनको आप अपने चाइल्ड भी कह सकते हो इस पेरेंट के, ठीक है। तो सबसे पहले टर्मिनोलॉजी यहाँ पर है यार मेन एक्सिस। तो मेन एक्सिस क्या होता है, तो बेसिकली यार हमारी हॉरिजॉन्टल साइज जो कि flexbox की हमारी रहने वाली है उसे हम कहेंगे मेन एक्सिस, ठीक है। फिर आता है यार हमारा मेन साइज़ जो कि हमारी पूरी flexbox की साइज़ है उसे कहेंगे, और यहाँ पे मेन हमारा एंड होता है, यहाँ से मेन हमारा स्टार्ट होता है, है ना। और फिर यहाँ पे हमारी कुछ क्रॉस एक्सिस, क्रॉस साइज़ है। तो क्रॉस एक्सिस क्या होता है, तो बेसिकली हमारी ये जो वर्टिकल में साइज़ है उसे हम कहेंगे क्रॉस एक्सिस, ठीक है। फिर जो हमारा क्रॉस साइज़ है वो यहाँ पे आपका, तो वर्टिकल में हमारा जो विड्थ है उसे हम क्रॉस साइज़ कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमारा क्रॉस स्टार्ट होता है और यहाँ पे हमारा क्रॉस एंड होता है। तो बस यार ये कुछ टर्मिनोलॉजीज थी जो कि आपको समझनी ज़रूरी है, ठीक है। अब एक एक करके यार कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं जो कि हम यूज़ करते हैं flexbox के अंदर, ठीक है। और सबसे पहले इसके अंदर है यार डिस्प्ले ब्लॉक, ठीक है। डिस्प्ले ब्लॉक बेसिकली यार flexbox के अंदर की प्रॉपर्टी नहीं है, ये मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूँ जो कि मैंने पहले आपको बताया था डिस्प्ले ब्लॉक, है ना। अब डिस्प्ले ब्लॉक से क्या होता था, तो मैंने आपको बताया था यार कोई भी एक एलिमेंट जिसका डिस्प्ले अगर आप ब्लॉक रखते हो तो वो एलिमेंट पूरा एरिया कवर कर लेता है, बेसिकली एक पूरी विड्थ कवर कर लेगा उस पर्टिकुलर एलिमेंट की। तो मैंने आपको बताया था यार कैसे हम जब भी डिस्प्ले ब्लॉक का यूज़ करते हैं तो वो पूरी विड्थ का यूज़ कर लेता है और हमारा जो एलिमेंट है वो वन टू थ्री ऐसे एक करके एक नीचे रो के फॉर्म में डिस्प्ले होता है, है ना। अब flexbox के अंदर हम यूज़ करते हैं डिस्प्ले फ्लेक्स का। अब डिस्प्ले फ्लेक्स और डिस्प्ले ब्लॉक में क्या डिफरेंस है, तो बेसिकली यार अगर हम डिस्प्ले फ्लेक्स प्रॉपर्टी का यूज़ करते हैं तो हमारा जो flexbox है वो स्टार्ट हो जाता है। तो जब भी हमें कोई flexbox यूज़ करना हो तो हम एक कंटेनर बनाएंगे, बेसिकली एक बड़ा सा डब्बा बनाएंगे डिव का यूज़ करके और उसको हम डिस्प्ले फ्लेक्स कर देंगे, ठीक है। अब इसके अंदर आप flexbox की जितनी भी अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ है जो मैं बताने वाला हूँ वो सारी प्रॉपर्टीज़ अब आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपको जब भी flexbox का यूज़ करना है तो डिस्प्ले आपको फ्लेक्स करना पड़ेगा पेरेंट एलिमेंट जिसको कहते हैं उसके अंदर, ठीक है। फिर सबसे पहली प्रॉपर्टी यहाँ पर है फ्लेक्स डायरेक्शन। तो फ्लेक्स डायरेक्शन से क्या होता है, तो इससे आप बेसिकली आपका जो एलिमेंट्स है उनका क्या बिहेवियर रहने वाला है, किस डायरेक्शन में वो दिखने वाले हैं, वो हम फ्लेक्स डायरेक्शन से बता सकते हैं। तो आप रो, कॉलम, ये सारी चीज़ें बता सकते हो। और भी इसके अंदर अलग-अलग वैल्यूज़ है जो कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कॉलम तो हमने देखा ही है, फिर कॉलम रिवर्स जिससे कि आपका वो जो कॉलम है उसके सारे एलिमेंट्स रिवर्स में हो जाएंगे, है ना। उसी तरह से यार रो रिवर्स है जिसमें आपके जो रोज़ है उसके भी हमारे जो एलिमेंट्स है वो रिवर्स हो जाएंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम देख लेते हैं जो कि है जस्टिफाई कंटेंट। अब इसके अंदर अलग-अलग वैल्यूज़ है जैसे कि फ्लेक्स स्टार्ट, फ्लेक्स एंड और सेंटर, ठीक है। और एक और है जो कि है स्पेस बिटवीन, ठीक है। तो एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले आप देखो यहाँ पे फ्लेक्स स्टार्ट है जिससे हमारा सारे एलिमेंट्स यहाँ से स्टार्ट होंगे लेफ्ट साइड से। फिर फ्लेक्स एंड है जो कि राइट साइड से स्टार्ट करवाता है। फिर एक फ्लेक्स सेंटर है जो कि सेंटर में लेके आ जाता है सारे एलिमेंट्स को। फिर एक स्पेस अराउंड है और एक स्पेस बिटवीन है। तो इसमें क्या फ़र्क है, तो बेसिकली अगर आप स्पेस अराउंड को देखो तो उसमें सारी मार्जिन जो है हमारी वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है सारे एलिमेंट्स के बीच में, ठीक है। तो अगर 20 लेफ्ट है तो 20 राइट भी रहेगी और उसी प्रकार से हमारा जो सेकंड एलिमेंट में उसमें भी 20 left, 20 right, 20 left, 20 right, तो वो सारे जो हमारे एलिमेंट्स है उसमें सेम मार्जिन रहने वाली है, ठीक है। फिर है हमारा स्पेस बिटवीन, तो उसके अंदर बेसिकली जो हमारे एलिमेंट्स है उसकी स्टार्टिंग की जो हमारी मार्जिन है वो इक्वल रहने वाली है, लेकिन जो बीच की मार्जिन है वो हमारी सेम रहेगी हर एलिमेंट के बीच में, ठीक है।
तो नेक्स्ट है यार हमारा फ्लेक्स अलाइन आइटम्स। तो फ्लेक्स अलाइन आइटम्स क्या होता है, तो बेसिकली यार हमने जस्टिफाई कंटेंट देखा था, तो उसमें क्या हो रहा था, हमारा मेन एक्सिस के अंदर हमारी जो आइटम्स है वो अलाइन हो रहे थे। उसी तरह से अगर हमको क्रॉस एक्सिस के अंदर हमारे जो आइटम्स है उसे अलाइन करने हो तो हम यूज़ करते हैं यार अलाइन आइटम्स प्रॉपर्टी का, ठीक है। अब इसके अंदर आप देख सकते हो यार कुछ यहाँ पे वैल्यूज़ है और उसके रिगार्डिंग हमारा आउटपुट आ रहा है। तो जैसे स्ट्रेच है तो उससे हमारे सारे एलिमेंट स्ट्रेच हो रहे हैं। बेस लाइन से हमारा जो बेसिकली जो हमारा नॉर्मली होता है वो वाली चीज़ आ रही है। और यहाँ पे आप अगर फ्लेक्स स्टार्ट देखो तो हमारी यहाँ पे वैल्यू एकदम स्टार्ट से स्टार्ट हो रही है, और फ्लेक्स एंड देखो तो हमारे सारे एलिमेंट्स एंड से यहाँ पे स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। अब इसमें यार अगर आप दोनों जस्टिफाई कंटेंट और अलाइन आइटम्स को साथ में यूज़ करना चाहो तो वो भी कर सकते हो, और उससे क्या आउटपुट आएंगे चलो देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अ, मैंने दोनों को यूज़ करके कुछ कुछ एनिमेशंस बनाई है। तो आप देखो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो यार फ्लेक्स डायरेक्शन जो है वो रो है और justify content centre, align item centre, ठीक है। और आप देख सकते हो यार ये जो चीज़ें हैं वो सारी हमारे एलिमेंट्स जितनी भी है वो सेंटर में आ रही है, और अगर आप रो करो तो रो में जाती है और कॉलम करो तो कॉलम बन जाती है, है ना। कैसे हम बॉक्सेस को यार किसी भी लेआउट में बदल सकते हैं, कुछ बहुत ही स्मॉल छोटी छोटी सी प्रॉपर्टीज़ का यूज़ कर रहे हैं हम, है ना। कुछ तीन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके हमने साइज़ विड्थ कुछ भी डिफाइन नहीं किया और ऑटोमेटिकली हमारी यार ये सारी चीज़ें। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी यहाँ पे यार अलाइन सेल्फ है और इसके अंदर भी कुछ बहुत सारी वैल्यूज़ है। अब इसको यूज़ कैसे करते हैं, तो इसको यूज़ करने के लिए यार आपको अपने चाइल्ड जितने भी अपने फ्लेक्स आइटम्स है उसके अंदर ये प्रॉपर्टी लिखनी पड़ेगी और फिर वैल्यू लिखनी पड़ेगी। तो बेसिकली आप एक एक एलिमेंट के ऊपर इस प्रॉपर्टी का यूज़ करने वाले हो, ठीक है। तो जैसे ही आप अलाइन सेल्फ का यूज़ करोगे तो उसके अंदर बेस लाइन है जिससे कि हमारा जो कंटेंट है वो स्टार्टिंग से स्टार्ट होगा। फिर फ्लेक्स स्टार्ट है जिससे कि हमारे सारे एलिमेंट्स एकदम स्टार्टिंग में चले जाएंगे हमारे क्रॉस एक्सिस के, और फिर अगर हम फ्लेक्स एंड का यूज़ करें तो क्रॉस एक्सिस में सबसे एंड में चले जाएंगे, ठीक है। उसी तरह से यार सेंटर है जिससे कि हमारे सारे जो एलिमेंट्स है वो सेंटर में चले जाते हैं, ठीक है। और फिर है स्ट्रेच, और उससे तो आप जानते ही हो हमारे एलिमेंट्स जितने भी बॉक्सेस है वो स्ट्रेच हो जाते हैं, ठीक है। तो बस यार ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ थी जो कि मैंने आपको समझा दी एनिमेशन की मदद से। अब चलते हैं यार हमारे कोड एडिटर के अंदर और ये सारी चीज़ों को कोड करके देख लेते हैं, जिससे कि यार आपको बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें पकड़ में आ जाए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे यार कोड एडिटर हमारा खुल चुका है और इसके अंदर मैंने एक फ़ाइल बना रखी है flexbox dot H T M L नाम की, और इसके अंदर हमारे हेड टैग के अंदर जो भी हमारा यहाँ टाइटल है वो मैंने लिख दिया है flexbox नाम से। और फिर मैं आपको पहले एच टी एम एल का कोड समझा देता हूँ। तो मैंने यार सबसे पहले कहा था कि एक पेरेंट हमारा कंटेनर हम बनाते हैं, तो उसके लिए मैंने एक डिव का यूज़ किया और उस डिव के अंदर मैंने क्लास लगाई है फ्लेक्स कंटेनर की, और ये हमारा पेरेंट एलिमेंट होने वाला है। इसको सेलेक्ट करके हम डिस्प्ले फ्लेक्स लगाएंगे और जितनी भी flexbox की पेरेंट वाली जो हमारी प्रॉपर्टीज़ है वो हम इसके अंदर यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। फिर आता है यार इसके अंदर डिव, मैंने पाँच डिव्स बनाए हैं और ये डिव्स बेसिकली हमारे जो चाइल्ड्स होंगे जितने भी हमारे फ्लेक्स आइटम्स होते हैं उसकी तरह एक्ट करेंगे। ये सारे हम बॉक्सेस इसको स्टाइल करेंगे, ठीक है। और मैंने यहाँ पे यार नंबर भी दे रखा है वन टू थ्री फोर, जैसे जैसे हमारे बॉक्सेस दिखने वाले हैं, ठीक है। और हर बॉक्स को मैंने यार कुछ कलर दे रखा है 1 2 3 4 5 सबको। और फ्लेक्स आइटम जो हमारा बॉक्स है उसकी साइज़ यहाँ पे मैंने लिख रखी है 75 पिक्सल बाय 75 पिक्सल। फिर उसको भी एक बैकग्राउंड कलर दे रखा है, एक बॉर्डर दे रखी है, टेक्स्ट अलाइनमेंट यहाँ पे सेंटर कर रखा है, फॉन्ट साइज़ आपको पता ही है, और टेक्स्ट का जो कलर है वो वाइट होगा, और फॉन्ट वेट बोल्ड और लाइन हाइट, ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी आती है, ठीक है। और बॉडी में यार यहाँ पे मैंने फॉन्ट फैमिली डाल रखा है जिससे हमारा फॉन्ट डिसाइड होगा, और फॉन्ट साइज़ आपको पता ही है, पैडिंग पता ही है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन नहीं करता हूँ। यहाँ पे आते हैं हम फ्लेक्स कंटेनर के अंदर, और इसके अंदर सबसे पहले मैंने डिस्प्ले जो है फ्लेक्स कर रखा है। तो एक बार मैं इसको डिस्प्ले चेंज करके ब्लॉक करता हूँ और इसका आउटपुट हम देख लेते हैं। तो इसको सेव करते हैं और जाते हैं यहाँ ब्राउजर के अंदर। तो आप देख सकते हो यार जैसे कि हमारा ब्लॉक एक्ट करता है उस तरह से ये एक्ट कर रहा है, और हर एलिमेंट एक एक पूरी विड्थ पूरी यहाँ पे कवर कर रहा है, ठीक है ना। तो सारे एलिमेंट्स वन बाय वन आपको डिस्प्ले हो रहे हैं। अब इसको मैं चेंज करके फ्लेक्स कर देता हूँ, फिर हमारा आउटपुट देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम फ्लेक्स करते हैं तो आप देख सकते हो यार ये सारे जो हमारे आइटम्स है वो वन बाय वन आपको डिस्प्ले हो रहे हैं, और ये यार सारी जो हमारी बॉक्सेस है अब रो के अंदर आ रहा है, है ना। पहले ये कॉलम फैशन में था, अब ये रो फैशन में आ रहा है। लेकिन अगर आपको इसको चेंज करना हो, बेसिकली ये मेन एक्सिस के अंदर हमारा डिस्प्ले हो रहा है, इसको अगर आपको क्रॉस एक्सिस में लाना हो तो आप फ्लेक्स डायरेक्शन का यूज़ करोगे, जो कि एक प्रॉपर्टी है। तो फ्लेक्स डायरेक्शन लिखेंगे और उसके अंदर यार आप इन वैल्यूज़ का यूज़ कर सकते हो। तो जैसे कि रो हमारा अभी यहाँ पे डिफॉल्ट चल रहा है, तो अगर हम कॉलम करेंगे तो आप देख सकते हो यार यहाँ पे हमारे कॉलम फैशन में आ रहा है। अगर हम कॉलम रिवर्स करेंगे तो क्या होगा, बेसिकली यार ये हमारे जितने भी एलिमेंट्स थे वन टू फाइव की जगह अब फाइव टू वन आ रहे हैं, है ना। तो वो उल्टे हो गए हैं बेसिकली, ठीक है। उसी तरह से यार अगर मैं इसको चेंज करके रो करता हूँ और सेव करके देखें तो आप देख सकते हो यार ये सारी चीज़ें अपोजिट हो गई और फाइव से यहाँ पे आप स्टार्ट हो रहा है फाइव फोर थ्री टू वन, ठीक है। तो ये था हमारा फ्लेक्स डायरेक्शन। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी का यूज़ करके देख लेते हैं जो कि है फ्लेक्स रैप। अब उसके लिए हम क्या करेंगे, फ्लेक्स डैश रैप लिखेंगे और फिर इसके अंदर कुछ प्रॉपर्टीज़ है और डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी यहाँ पे नो रैप है। तो इससे क्या होता है, तो बेसिकली यार अगर मैं इसको अभी छोटा करके देखूँ तो पहले तो मैं इस विंडो को रिसाइज़ करने के लिए इसको छोटा कर देता हूँ और अब एक बार इसको रिसाइज़ करके देख लेते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो यार जैसे जैसे मैं इसको रिसाइज़ कर रहा हूँ इसके जो बॉक्सेज हैं उनका साइज़ छोटा हो रहा है, है ना। आप देख सकते हो यार ये जो बॉक्सेज है ये छोटे हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसे नो रैप की जगह रैप कर लूँ तो क्या होगा, तो बेसिकली यार ये छोटे नहीं होंगे, उसकी बजाय ये हमारे उसी शेप में रहेंगे, बट यहाँ पे हमारे जो भी बॉक्सेस है वो नीचे की तरफ आ गए हैं ना, तो ये मूव कर रहे हैं अब। तो बेसिकली यार यहाँ पे हमारी जो साइज़ है बॉक्स की वो चेंज नहीं हो रही है, लेकिन हमारे जो बॉक्स है वो शिफ्ट हो रहे हैं नीचे की साइड, ठीक है। अब उसी तरह से यार रैप रिवर्स है तो उससे क्या होता है, तो उससे आप देखो तो बेसिकली यार हमारी सारी चीज़ें रिवर्स हो जाएगी और उसी तरह हमारे काम करेगी रैप में, ठीक है। तो पहले यार ये जो वन टू थ्री था वो ऊपर था और फोर फाइव नीचे था, लेकिन अब ये रिवर्स ऑर्डर में है इसलिए हमारा फाइव जो है वो ऊपर है, फोर ऊपर है और थ्री टू वन जो है वो नीचे आ गया, ठीक है। तो बस आप समझ गए होंगे यार फ्लेक्स रैप कैसे यूज़ करते हैं।
तो आगे बढ़ते हैं और अब हमारी नेक्स्ट प्रॉपर्टी है अलाइन कंटेंट। तो अलाइन कंटेंट से क्या होता है, तो बेसिकली यार अलाइन आइटम और अलाइन कंटेंट थोड़े बहुत सिमिलर है अगर आप देखो तो।
अब इसके अंदर फ़र्क ये है कि यार ये जो हमारे जितने भी बॉक्सेस हैं वो एक साथ ट्रीट किए जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप इधर देखोगे तो अभी हमारे पास सिर्फ पाँच बॉक्सेस हैं। इसको देखने के लिए यार हम थोड़े और बॉक्सेस बना देते हैं ताकि अच्छे से हमको समझ में आए, क्योंकि ये बहुत सारे मल्टीपल लाइंस के बॉक्सेस को अलग ट्रीट करता है, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे कुछ बॉक्सेस बना के। तो यहाँ पे मैंने कुछ बॉक्सेस बना दिए हैं। अब हम इसको सेव करते हैं और एक बार देख लेते हैं बॉक्सेस कैसे दिख रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे बॉक्सेस अच्छे से दिख रहे हैं। अब अलाइन कंटेंट मैंने लिख रखा है। अब इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इसको मैं सेंटर करके दिखाता हूँ। अब सेंटर अगर मैं करूँगा तो हाल फिलहाल आपको ये एकदम अलाइन आइटम्स जैसा ही दिखेगा, क्योंकि उसमें भी हमारे ये सेंटर में आ रहा था और एकदम यहाँ पे हमारे क्रॉस एक्सिस के अंदर ये भी सेंटर में आ रहा है। लेकिन अगर मैं इंस्पेक्ट करूँ और इसको मैंने थोड़ा मोबाइल वाले व्यू में किया है, रेस्पॉन्सिव लेआउट, ठीक है, तो आप देख सकते हो यार ये सारे बॉक्सेस हमारे एक साथ आ रहे हैं, है ना। अगर मैं इसकी जगह आइटम्स यूज़ करता हूँ तो हमारे सारे बॉक्सेस एक साथ नहीं आते हैं, उसमें कुछ स्पेसिंग आ जाती है। बेसिकली यार ये कर क्या रहा है, ये स्पेस को भी डिवाइड कर रहा है। तो यहाँ थोड़ी सी स्पेस, फिर हमारा ये जो जितने भी आ सकते हैं बॉक्सेस वो सारे सेंटर में आ गए, फिर थोड़ी बहुत मतलब स्पेस मेंटेन करी है दोनों के बीच में, और फिर वहाँ पे जितने बचे हुए बॉक्सेस है वो दिख रहे हैं। अगर मैं इसको छोटा करूँगा तो आप देख सकते हो यार स्पेस जो है वो हमारी यहाँ पे मेंटेन रहती है। लेकिन अगर मैं कंटेंट की बात करूँ तो उसके अंदर यार कोई स्पेस नहीं आती है, ठीक है। तो ये एक बेसिक सा फ़र्क है। अगर मैं इसी तरह से स्टार्ट में देखूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो यार सारे हमारे जितने भी बॉक्सेस हैं वो स्टार्ट में आ रहे हैं, और एंड में करूँ तो ये भी हमारा ये क्रॉस एक्सिस के अंदर एंड में ला रहा है, ठीक है। तो है ये क्रॉस एक्सिस का ही, लेकिन इसमें हमारे स्पेसिंग बिल्कुल नहीं रहती है। अब इसके अंदर क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है, तो स्टार्ट एंड मैंने दिखा दिया आपको, स्ट्रेच मैंने नहीं दिखाई है। तो स्ट्रेच करेंगे तो आप देख सकते हैं यार हाल फिलहाल कुछ स्ट्रेच नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि हमारा यहाँ पे हाइट दे रखा है। इसको अगर मैं कमेंट करूँगा तो आप देख सकते हो यार सारे हमारे एलिमेंट्स जो है वो स्ट्रेच हो चुके हैं, ठीक है। और अब इसके अंदर यार एक और वैल्यू है हमारी स्ट्रेच के अलावा स्पेस अराउंड, और इसमें बेसिकली यार यहाँ पे स्पेस आ जाती है, और इसके अंदर भी आप देख सकते हो यार हमारे बीच में स्पेसिंग आ रही है। और इसी की जगह मैं इसको आइटम्स में करूँगा तो आप देख सकते हो यार यहाँ पे कोई स्पेस नहीं आता है, है ना। अगर हम कंटेंट में स्पेस अराउंड की जगह स्पेस बिटवीन देखें तो यहाँ पे यार स्पेस एकदम बीच में जितनी भी स्पेस आ सकती थी वो आ गई। अगर मैं इसको हाइट हटा के दिखाऊँ आपको तो आप देख सकते हो यार हाइट हमारी मेंटेन्ड है और यहाँ पे बीच में स्पेसिंग हमारी आ रही है स्पेस बिटवीन से, स्पेस अराउंड भी मैंने दिखा दिया है। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रॉपर्टी है हमारी ऑर्डर। अब यहाँ पे जितनी भी प्रॉपर्टीज़ अब तक हमने देखी थी वो हमने फ्लेक्स कंटेनर पे लगाई थी, है ना। यहाँ पे इसके अंदर हम लिख रहे थे फ्लेक्स रैप, अलाइन कंटेंट, और सारी प्रॉपर्टीज़ हमने फ्लेक्स कंटेनर के ऊपर लगाई थी जो कि हमारा पेरेंट एलिमेंट होता है। लेकिन अब जो हम प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करने वाले हैं वो हम पर्टिकुलर आइटम्स पे लगाएंगे, ठीक है। तो जैसे आइटम वन हो गया, टू हो गया, तो उन आइटम्स को सेलेक्ट करके उनके ऊपर हम प्रॉपर्टीज़ लगाने वाले हैं, हम वो वाली प्रॉपर्टीज़ देख रहे हैं, ठीक है। तो पहली प्रॉपर्टी हम देखेंगे ऑर्डर। अब ऑर्डर से क्या होता है, तो बेसिकली यार यहाँ पे मैंने एलिमेंट्स लगा रखे हैं वन टू फाइव तक, डब्बा वन, डब्बा टू, डब्बा थ्री, है ना। तो अब इसका ऑर्डर ऐसा का ऐसा आना चाहिए आपके हिसाब से, लेकिन अगर हम ऑर्डर प्रॉपर्टी का यूज़ करें तो हम इसका ऑर्डर चेंज कर सकते हैं css की मदद से। तो देखते हैं यार कैसे कर सकते हैं हम। तो जैसे कि यार यहाँ पे हमने फ्लेक्स आइटम थ्री के अंदर लिखा ऑर्डर, सॉरी ऑर्डर, और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ ऑर्डर फाइव। तो नॉर्मली यार डब्बा वन, डब्बा टू, डब्बा थ्री आना चाहिए, लेकिन अब क्योंकि मैंने इसका ऑर्डर फाइव कर दिया है और यहाँ पे हमारे फाइव प्रॉपर्टीज़ है, सॉरी फाइव एलिमेंट्स है टोटल, तो फिफ्थ एलिमेंट यहाँ पे हमारा डब्बा थ्री आएगा। तो एक बार देख लेते हैं इसका आउटपुट। तो आप देख सकते हो यार यहाँ पे वन आ गया, टू आ गया, लेकिन थ्री यहाँ से गायब हो गया और वो सीधा चला गया लास्ट में, जो कि फिफ्थ एलिमेंट है हमारा वहाँ पे, है ना। तो अगर यहाँ पे मैं फिफ्थ एलिमेंट को चेंज करके यहाँ पे उसका ऑर्डर सिक्स कर दूँ तो क्या होगा, तो यार हमारा फिर से वो जो फिफ्थ एलिमेंट है वो डब्बा फाइव पीछे चला गया और लास्ट में आ गया है। तो समझने वाली बात यहाँ पे ये है कि जितना बड़ा आपका ऑर्डर होगा उतना पीछे आपका वो एलिमेंट दिखने वाला है, ठीक है। तो बस यार इस प्रॉपर्टी में हम मतलब बेसिकली अपने एलिमेंट्स को पीछे की तरफ शिफ्ट कर सकते हैं, है ना। तो बढ़ते हैं अब हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ, जो कि है फ्लेक्स बेसिस। तो फ्लेक्स बेसिस क्या होता है एक बार देख लेते हैं। पहले मैं इस ऑर्डर को हटा देता हूँ, है ना, और फिर हम जाते हैं यहाँ पे आइटम वन के अंदर और लिखते हैं फ्लेक्स बेसिस। और फ्लेक्स बेसिस के अंदर यार हमको कुछ पिक्सल्स में वैल्यू देनी होती है, मतलब कुछ साइज़ देनी होती है, तो मैंने 200 दिया है। अब इसके अंदर होगा क्या, आप देख सकते हो यार ये वाला हमारा जो फर्स्ट एलिमेंट है जिसको मैंने सेलेक्ट किया है उसका यहाँ पे वैल्यू मैंने दिया 200 पिक्सल, तो ये थोड़ा बड़ा आ रहा है। तो बेसिकली यार इसमें हम विड्थ कंट्रोल कर रहे होंगे, और जैसे जैसे मैं इसको छोटा करूँगा तो ये छोटा तो होगा, लेकिन इसकी मैक्सिमम विड्थ हमने यहाँ पे एक तरह से दे दी है जो कि है 200 पिक्सल। तो अगर वो बड़ा हो सकता है तो वो 200 पिक्सल तक बड़ा हो जाएगा, वरना छोटा तो वो हो ही रहा है, आप देख सकते हो, है ना, ठीक है। अब इसी के साथ यार एक और प्रॉपर्टी है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं जिसका नाम है फ्लेक्स ग्रो। अब फ्लेक्स ग्रो एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिससे हम अपने दूसरे जितने भी बॉक्स है ना उसके रिलेटिवली इसको ग्रो कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं। कैसे? तो इसके अंदर हमको कुछ नंबर में वैल्यू देनी है, तो मैं यहाँ पे दे रहा हूँ वन, नहीं एक्चुअली मैं टू देता हूँ, तो हमारी जो ये बॉक्स है उसकी साइज़ रिलेटिवली ज़्यादा बड़ी होगी। कैसे आप देख लो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा टू हंड्रेड यहाँ पे पिक्सल्स में आ रहा है। अब अगर मैं इसको छोटा कर रहा हूँ तो भी ये छोटा नहीं हो रहा है। पहले मैं इसको फ्लेक्स बेसिस को कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। तो अब आप देखना यहाँ पे जैसे जैसे मैं इसको बड़ा कर रहा हूँ ये वाले जितने भी डब्बे हैं वो बड़े नहीं हो रहे हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो रहा है, मतलब ये टू एक्स की स्पीड में बड़ा हो रहा है, देख सकते हो आप, है ना। अगर मैं इसमें फ्लेक्स ग्रो टू डाल रहा हूँ और इसके अंदर मैं फ्लेक्स ग्रो थ्री डाल देता हूँ तो क्या होगा, तो हमारे जितने बाकी बॉक्सेस हैं वो तो वैसे ही रहने वाले हैं, लेकिन ये जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होगा, ये उससे थोड़ा कम स्पीड में बड़ा होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये बड़ा है। अगर मैं इसको छोटा कर रहा हूँ तो यार डब्बा वन जो है वो थोड़ा सा छोटा है, उससे बड़ा ही है। और जैसे जैसे मैं बड़ा कर रहा हूँ डब्बा टू बहुत ज़्यादा बड़ा हो रहा है, लेकिन डब्बा वन छोटा ही रह रहा है उसके कंपैरेटिवली रिलेटिवली, ठीक है। तो आप समझ चुके होंगे यार, अगर हमको रिलेटिवली किसी अपने अलग अलग बॉक्सेस को साइज़ करना हो तो हम फ्लेक्स ग्रो का यूज़ कर सकते हैं। उसी तरह से एक और चीज़ है यार फ्लेक्स श्रिंक, और इन यार प्रॉपर्टीज़ के अंदर हम माइनस में नेगेटिव वैल्यूज़ नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। अब इसमें क्या होगा, इसमें बेसिकली यार ये बहुत ज़्यादा जल्दी छोटे होंगे। तो अगर मैं इसको छोटा करूँ तो यहाँ पे यार पहले मेरे को फ्लेक्स रैप को हटाना पड़ेगा जिससे कि ये छोटे होने लगे, है ना। तो इसको मैं कमेंट कर देता हूँ। तो अब आप देखो तो यार यहाँ पे हमारे जो बाकी बॉक्सेस हैं, ये देखो ये छोटा हो गया थोड़ा, लेकिन अभी तक ये बड़ा है और ये सारे तो एकदम सेम साइज़ के हैं। बट जैसे जैसे मैं छोटा कर रहा हूँ यार ये छोटा बहुत ज़्यादा हो रहा है, जबकि ये डब्बा वन है वो उससे कम छोटा है। तो यार बेसिकली हमको स्पीड में मतलब रिलेटिवली ज़्यादा श्रिंक करना हो, छोटा करना हो, तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं। अब आपको यार ये और अच्छे से देखना है तो मैं यहाँ पे विड्थ थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ और अब आपको ये अच्छे से देखने लगेंगे। विड्थ नहीं, एक्चुअली मेरे को यहाँ पे 275 कर लेनी चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे जैसे जैसे मैं बड़ा कर रहा हूँ आपको दिख रहा होगा ये डब्बा 3 4 5 एकदम अच्छे से एक साइज़ के हैं, लेकिन 2 बहुत छोटा है। और जैसे जैसे मैं छोटा कर रहा हूँ यार 2 बहुत जल्दी से छोटा हो रहा है, लेकिन 1 उससे कम छोटा है, तो रिलेटिवली कम छोटा हो रहा है और ये रिलेटिवली ज़्यादा छोटा हो रहा है, है ना। तो ये हमने फ्लेक्स श्रिंक का यूज़ करके देखा। अब इसके बाद में यार एक और प्रॉपर्टी है जिसका नाम है अलाइन सेल्फ। तो उससे क्या होता है, उससे बेसिकली यार हम पर्टिकुलर किसी एक आइटम को सेलेक्ट करेंगे और उसको हम अलाइन कर सकते हैं पर्टिकुलर एक आइटम को यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि फ्लेक्स स्टार्ट है और इसके अंदर यार वही वैल्यूज़ है हमारी फ्लेक्स स्टार्ट एंड सेंटर और बेस लाइन वो वाली सारी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले लिखता हूँ सेंटर और सेव करके देखते हैं यार इसका आउटपुट। तो आप देख सकते हो यार ये हमारा क्रॉस एक्सिस में सेंटर आ चुका है, है ना। फिर उसी तरह से यार फ्लेक्स स्टार्ट है जिससे हमारा ये जो क्रॉस एक्सिस में स्टार्ट में आ जाएगा। एक बार मैं डाल के दिखा देता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो यार फ्लेक्स स्टार्ट में तो कुछ खास ऐसे दिखेगा नहीं आपको क्योंकि वो ऑलरेडी फ्लेक्स स्टार्ट में है। फ्लेक्स एंड में करूँगा तो आप देख सकते हो यार क्रॉस एक्सिस में एंड में आ चुका है। और लास्ट प्रॉपर्टी यहाँ पे है हमारी स्ट्रेच। तो उससे क्या होता है, उससे बेसिकली यार हमारा वो जो एलिमेंट है वो स्ट्रेच हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी स्ट्रेच इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे हाइट दे रखी है, तो उसको मैं हटा देता हूँ और जैसे आप देखोगे यार स्ट्रेच यहाँ पे हमारा हो रहा है, ठीक है। तो बस यार यही थी सारी प्रॉपर्टीज़ जो कि हम flexbox के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे यार शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टीज़ भी होती है तो उनको एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी यार फ्लेक्स। तो फ्लेक्स प्रॉपर्टी बेसिकली यार हम आइटम के अंदर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको भी हटा देता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे हम फ्लेक्स आइटम का यूज़ करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा फ्लेक्स और फिर इसके अंदर क्या क्या वैल्यूज़ आती है। तो सबसे पहले हमको यहाँ यहाँ पे फ्लेक्स ग्रो देना है, फिर फ्लेक्स श्रिंक देना है और फिर फ्लेक्स बेसिस देना है, ठीक है। तो फ्लेक्स ग्रो हम रखते हैं यहाँ पे थ्री और फिर मैं दे देता हूँ फ्लेक्स श्रिंक। तो श्रिंक हम रखते हैं टू और फिर यहाँ पे हम कुछ पिक्सल्स में वैल्यू देनी होगी हमको बेसिस की, तो यहाँ पे मैं दे रहा हूँ टू फिफ्टी पिक्सल्स। सेव करते हैं और जाते हैं हमारे आउटपुट में देख लेते हैं। एक्चुअली यहाँ पे मैंने ये नहीं लगाया इसलिए आउटपुट नहीं आ रहा है, ठीक है। अब आप देख सकते हो यार कौन सा हमारा सबसे छोटा डब्बा है, ये वाला डब्बा वन, और क्योंकि हमने इसके अंदर श्रिंक लगा रखा है इसलिए ये डब्बा वन बहुत छोटा है। अब अगर हमको यार इसकी थोड़ी बहुत चेंजेस देखने हैं तो विड्थ को हमको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा जिससे कि हमको ये दिखे। तो मैं फिर से यार सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यार यहाँ पे हमारा ये जो डब्बा वन है वो बहुत बड़ा आ रहा है क्योंकि हमने फ्लेक्स ग्रो दे रखा है इसको। तो अगर मैं छोटा करूँगा तो आप देख सकते हो यार ये स्पीड में छोटा भी हो रहा है और क्योंकि मैंने इसको श्रिंक भी दे रखा है तो ये बहुत जल्दी श्रिंक भी होगा, है ना। तो रिलेटिवली आप देख सकते हो यार ये थोड़ा जल्दी यहाँ पे छोटा हो रहा है, है ना। तो बस यार ये कुछ प्रॉपर्टीज़ थी जो कि हमने दी और और इसके बाद में एक लास्ट प्रॉपर्टी बचती है जो कि है फ्लेक्स फ्लो, जो कि हम कंटेनर में दे सकते हैं और ये भी एक शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी है। तो फ्लेक्स फ्लो और इसके अंदर क्या क्या वैल्यूज़ है तो एक बार इसको हवर करेंगे तो आप देख सकते हो इसमें सिंटैक्स ऐसा है। सबसे पहले हमको फ्लेक्स डायरेक्शन देना है, फिर फ्लेक्स रैप देना है। तो फ्लेक्स डायरेक्शन तो आप जानते ही हो, रो कॉलम तो कॉलम दे देते हैं और फिर हमको रैप देना है तो फ्लेक्स रैप में हम रखते हैं इसको रैप और सेव करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यार हमारा यहाँ पे रैप चल रहा है एकदम अच्छे से और इसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ ताकि ये अच्छे से आपको दिखे, है ना। अब ये डब्बा फाइव इधर क्यों आ रहा है, क्योंकि यार इसको मैंने स्ट्रेच कर रखा है यहाँ पे इसकी मदद से, तो इसको कमेंट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यार ये कॉलम में आ रहा है और जैसे जैसे मैं इसको छोटा करूँगा तो ये रैप भी होगा। इसको यहाँ से हम छोटा कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखो तो इधर से आप इसको पकड़ो और इसको छोटा कर दो। तो एक्चुअली यार ये हाइट में छोटा नहीं होता है जब हम रिस्पॉन्सिव लेआउट देखते हैं तो उसके लिए यार मैं इसको रो की जगह कॉलम कर देता हूँ, सॉरी कॉलम की जगह रो कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम आते हैं रो करते हैं और अब हम देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये रैप चल रहा है एकदम अच्छे से, है ना। तो बस यार इसी के साथ यहाँ पे हमने flexbox की सारी प्रॉपर्टीज़ को कवर कर लिया है और साथ में मैं आपको भी एक टास्क देने वाला हूँ जिसके अंदर आपको एक होमवर्क दिया जाएगा जिसमें आप खुद एक flexbox का यूज़ करके कोई कंपोनेंट को बनाओगे, ठीक है। तो बहुत मज़ा आने वाला है यार। और अगर आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही है तो लाइक कीजिए इस वीडियो को और साथ में यार सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि अभी तक यार हमारा ये जो Web Development का कोर्स है वो सिर्फ शुरू हुआ है, है ना। तो आगे बढ़ेंगे और हम इसके बाद में css grid देखने वाले हैं, फिर हम जावास्क्रिप्ट पे मूव करने वाले हैं। तो बहुत ही शानदार अमेजिंग सा यहाँ पे कोर्स बनने वाला है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see ya, have a great day and I will catch you up in the next one.